नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है वह है प्रयास कार्यपुस्तिका हिंदी कक्षा चार एवं पाँच के अंतर्गत समग्र मूल्यांकन भाग एक। आज की क्लास में हम समग्र मूल्यांकन भाग एक कॉल करेंगे, जो पेज नंबर अड़तालीस एवं उनपचास पर है। आइए शुरू करते हैं। समग्र मूल्यांकन भाग एक। तो विद्यार्थियों, इसमें देखिए प्रश्न पहला है, चित्र के सही नाम पर गोला लगाइए। ये जो चित्र दे रखा है इसके सही नाम पर हमें गोला लगाना है। ये देखिए चित्र देखिए आप, ये मछली का है, मटका है या मटर है। तो विद्यार्थी ये क्या है? मटका। तो हम इसके ऊपर गोला लगाएंगे, ये इसका सही नाम है, ये एक मटका है। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो, दिए गए चित्र को पहचान कर नाम लिखिए। ये जो चित्र दे रखे हैं इन्हें पहचान कर यहाँ नीचे इनके नाम लिखने हैं। ये देखिए क्या है, गमला। तो हम यहाँ लिखेंगे गमला, गमला। ठीक है विद्यार्थियों, ये गमला है। ये चित्र देखिए, ये क्या है? गाय। तो हम यहाँ लिखेंगे गाय, यह एक गाय है। ये देखिए ये क्या है? अंगूर। हम यहाँ लिखेंगे अंगूर, ये अंगूर है। ये चित्र देखिए, ये क्या है? तोता। तो हम यहाँ लिखेंगे तोता, यह एक तोता है। ठीक है विद्यार्थियों, हमने चित्रों के नाम लिखे हैं। चलिए विद्यार्थियों अगला देखिए, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, खाली स्थान भरिए। अब यहाँ हमें खाली स्थान इनमें से भरना है। क, इसमें दे रखा है इमली है, खट्टी या कड़वी। तो इमली खट्टी है, तो हम खट्टी लिखेंगे इसमें।
खट्टी, इमली खट्टी है। अगला है ख, जलेबी होती है, नमकीन या मीठी? तो मीठी। हम यह लिखेंगे मीठी, जलेबी मीठी होती है। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न विद्यार्थियों, अगला जो प्रश्न है चौथा, इन जीवों की एक एक विशेष बात लिखिए। ये जो जीव दे रखे हैं इनके हमें एक एक विशेष बात यहाँ लिखनी है। खरगोश, खरगोश की एक बात क्या है बताइए? खरगोश गाजर खाता है, हम यहाँ लिखेंगे खरगोश गाजर खाता है, खरगोश गाजर खाता है। अगला है हाथी। हाथी की विशेषता क्या होती है? हाथी के लंबी सूंड होती है। हम ये लिखेंगे हाथी के लंबी सूंड होती है, हाथी के लंबी सूंड होती है। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए विद्यार्थियों अगला प्रश्न। विद्यार्थियों अगला जो प्रश्न दे रखा है प्रश्न नंबर पाँच, दिए गए वर्णों से शुरू होने वाले दो दो शब्द बनाइए। जो ये वर्ण दे रखे हैं इनसे शुरू होने वाले हमें दो दो शब्द बनाने हैं। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम बनाते हैं। ये वर्ण दे रखा है ज, ज से शुरू होने वाले दो शब्द बनाएंगे। ज से जहाज, जहाज, और ज से हम लिखेंगे जलेबी। ज से जहाज, ज से जलेबी। ग से, ग से हम लिखेंगे ग से गड़ी और ग से घर, ग से गड़ी और घर। क, क से लिखेंगे कबूतर और क से लिखेंगे कमल। क से कबूतर और कमल। च, च से लिखेंगे च से चम्मच और च से चटनी, च से चम्मच, च से चटनी। र, र से हम लिखेंगे र से रथ और र से रस्सी, र से रथ, र से रस्सी। आ, आ से लिखेंगे आ से आम और आ से आलू, आ से आम, आ से आलू। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं और हल करते हैं इसका अगला प्रश्न। विद्यार्थियों, अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, पेड़ पर रहने वाले दो प्राणियों के नाम लिखिए। तो विद्यार्थियों में पेड़ पर रहने वाले दो प्राणियों के नाम लिखने हैं। तो विद्यार्थियों पेड़ पे हम क्या होता है? बंदर, और पेड़ पे क्या रहता है? पेड़ पे चिड़िया। पेड़ पे रहते हैं बंदर और चिड़िया। ठीक है, दो के नाम लिखने थे, हमने लिख दिए। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, नीचे दिए गए शब्दों के समान तुक वाले शब्द लिखिए। ये जो हमें शब्द दे रखे हैं इनके समान तुक वाले शब्द हमें यहाँ लिखने हैं। जैसे कि चल, चल के जैसा पल, आजा, आजा के जैसा हम लिखेंगे राजा, आजा राजा। नहर, नहर के जैसा लहर, नहर लहर। शिकारी, शिकारी के जैसा भिखारी, शिकारी भिखारी। आलू, आलू जैसा बालू, आलू बालू। ठीक है विद्यार्थियों, चल पल आजा राजा, नहर लहर, शिकारी भिखारी, आलू बालू। चलिए आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, नए शब्द बनाइए। तो विद्यार्थियों यहाँ हमें नए शब्द बनाने हैं। क वाला देखिए, स ब क, इसके साथ में चा जोड़ना है। जैसे स और इसमें चा जोड़ेंगे सच्चा।
सच्चा, इसके साथ जोड़ के बनाया सच्चा। ब इसके साथ जोड़ेंगे बच्चा, शब्द बनेगा बच्चा। क के साथ चा जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? कच्चा। सच्चा, बच्चा, कच्चा। इसी प्रकार ख म द प इसमें का जोड़ेंगे, म के साथ का जोड़ेंगे तो बनेगा मक्का। द के साथ का जोड़ेंगे तो बनेगा धक्का। प के साथ का जोड़ेंगे बनेगा पक्का। मक्का, धक्का, पक्का। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, दी गई वस्तुओं के रंग और स्वाद लिखिए। जो हमें वस्तु दे रखी है उनका रंग लिखना है, उनका स्वाद लिखना है। तो विद्यार्थियों केला, केले का रंग कैसा होता है? पीला, और उसका स्वाद कैसा होता है? मीठा। इमली, इमली का रंग कैसा होता है? बुरा, और उसका स्वाद कैसा होता है? खट्टा। खीर, खीर का रंग कैसा होता है? सफेद, और उसका स्वाद कैसा होता है? मीठा। केला पीला रंग और मीठा होता है। इमली बुरा रंग होता है और खट्टा होता है इसका स्वाद। खीर सफ़ेद रंग होता है, इसका स्वाद मीठा होता है। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हल करते हैं। तो विद्यार्थियों अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, एक से दस तक की गिनती को शब्दों में लिखिए। एक से दस तक की गिनती को हमें यहाँ शब्दों में लिखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने आज की क्लास में समग्र आकलन भाग एक को हल किया। तो विद्यार्थियों, आप भी इस कार्यपत्र, इस समग्र आकलन भाग एक को हल कीजिए। विद्यार्थियों, आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों, मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, मिलते हैं नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.